हेलो व्यूअर्स, नमस्कार। मेरा नाम है Dr Shridhar और आज हम बात करेंगे पुरुषों में होने वाली समस्या LOW TESTOSTERONE LEVEL के बारे में। टेस्टोस्टेरोन जो है वो मेनली पुरुषों का एक हार्मोन है, मगर ये फीमेल्स में भी पाया जाता है। पुरुषों में इसकी नॉर्मल वैल्यू जो है वो अप्रॉक्सीमेटली 300 नैनोग्राम पर डेसीलीटर से लेके 1100 नैनोग्राम पर डेसीलीटर तक होती है, जबकि फीमेल्स में यही मात्रा जो है 15 से लेके 70 नैनोग्राम पर डेसीलीटर तक होती है। और ये जो मेल हार्मोन है ये हमारी बॉडी में डिफरेंट फंक्शन जो है वो परफॉर्म करता है। अब हम बात करेंगे कि ये जो टेस्टोस्टेरोन है हमारी बॉडी के अंदर किन किन स्टेट्स में प्रेजेंट है और इसके कम होने से हमारी बॉडी के अंदर कौन-कौन से सिम्टम्स क्रिएट होते हैं और इसके ज़्यादा होने से बॉडी के अंदर कौन-कौन से सिम्टम क्रिएट होते हैं और इसके अलावा कौन-कौन सी वो फूड आइटम्स हैं जिनको लेने से टेस्टोस्टेरोन लेवल जो है वो इंक्रीज़ होता है और कौन-कौन सी फूड आइटम्स हैं जिनके यूज़ करने से या जिनको कंज्यूम करने से हमारी बॉडी के अंदर जो टेस्टोस्टेरोन की मात्रा है वो कम होती है। तो सबसे हम पहले बात करेंगे ये हमारी बॉडी के अंदर या हमारे ब्लड के अंदर किन किन फॉर्म में सर्कुलेट करता है। टेस्टोस्टेरोन हमारे ब्लड सर्कुलेशन में दो फॉर्म्स के रूप में प्रेजेंट होता है। एक को हम बोलते हैं फ्री टेस्टोस्टेरोन और दूसरे को बोलते हैं कंजुगेटेड टेस्टोस्टेरोन या H S H B G, sex hormone binding globulins. ये जो फ्री टेस्टोस्टेरोन होता है ये हमारी बॉडी के अंदर रेडी टू यूज़ करेंसी के रूप में इस्तेमाल होता है। मसलन कि जो हमारी बॉडी के अंदर मसल ग्रोथ होते हैं, हमारा मूड जो है वो कंट्रोल होता है, या जो हमारे जो सेक्स परफॉर्मेंस है वो इस फ्री टेस्टोस्टेरोन की वजह से ही होता है। तो इसको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे पास जो क्लिनिक में पेशेंट आते हैं, हमें महसूस होता है कि इनका जो टेस्टोस्टेरोन लेवल है वो लो है, मगर जैसे ही हम उनको बोलते हैं कि आप अपना टेस्टोस्टेरोन जो है चेक करवाओ, तो वो बोलते हैं कि हमारे पास ऑलरेडी 3-4 रिपोर्ट्स हैं जो हमने पहले ऑलरेडी टेस्ट करवा चुके हैं और उसमें हमारा टेस्टोस्टेरोन लेवल जो है वो बिल्कुल नॉर्मल आया है, इवन एडिक्वेट आया है, जो जितना होना चाहिए अप्रॉक्सीमेटली उसके आसपास है। तो यहाँ पर मैं ये बता दूँ कि हमारी सबसे बड़ी गलती ये होती है कि जब हम उनकी रिपोर्ट देखते हैं और उसके बाद हम अपना डायग्नोसिस चेंज कर लेते हैं कि हाँ आपको जो सेक्सुअल ये जो प्रॉब्लम है ये आपको LOW TESTOSTERONE की वजह से नहीं है। हमें करना ये चाहिए कि जब भी हम किसी पेशेंट का टेस्टोस्टेरोन लेवल चेक करवाते हैं तो हमें फ्री टेस्टोस्टेरोन और कंजुगेटेड टेस्टोस्टेरोन यानी कि एस एच बी जी ये सेपरेटली टेस्ट करवाना चाहिए। अगर किसी पेशेंट का कंजुगेटेड जो टेस्टोस्टेरोन है वो पूरी मात्रा में है, मगर उसका फ्री टेस्टोस्टेरोन जो है वो लेस देन टू परसेंट है, तो इसका मतलब उसको जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं, जो उसको हाइपोगोनेडिज्म या उसको LOW TESTOSTERONE की वजह से जो सिम्टम्स हो रहे हैं, वो फ्री टेस्टोस्टेरोन के कम होने की वजह से हो रहे हैं। तो इसलिए मैं यहाँ पर ये स्ट्रेस करूंगा कि LOW TESTOSTERONE level का मतलब है कि फ्री टेस्टोस्टेरोन जो है वो टोटल टेस्टोस्टेरोन का दो परसेंट से कम है। तो इसलिए अगर किसी भी पेशेंट में हमें क्लिनिकली ये फील होता है कि इसके जो सिम्टम हैं वो LOW TESTOSTERONE की वजह से हैं, तो हमें उसका फ्री टेस्टोस्टेरोन प्लस उसका S H B G test करवाना चाहिए, जिससे बिल्कुल उसका डायग्नोसिस जो है क्लियर हो जाएगा। अब हम बात करेंगे कि LOW TESTOSTERONE level के क्या-क्या सिम्टम्स हैं। तो सबसे पहले सिम्टम है लॉस ऑफ सेक्सुअल डिज़ायर। जिन लोगों में सेक्सुअल डिज़ायर की कमी होती है उन लोगों में आमतौर पर उसका कारण कई बार जो है वो LOW TESTOSTERONE होता है। नंबर टू, इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग। ऐसे लोगों में इरेक्टाइल डिसफंक्शनिंग जो है मोस्टली देखा गया है कि उनको या तो इरेक्शन बराबर आती नहीं, अगर इरेक्शन है तो पुअर इरेक्शन है और प्री मैच्योर इजैकुलेशन है या फ्लिसिटी की प्रॉब्लम है। फ्लिसिटी का मतलब है कि ड्यूरिंग इंटरकोर्स उनका लिंग जो है वो ढीला पड़ जाता है। तीसरा है reduced quantity and quality of semen. उनके सीमन की क्वालिटी और क्वांटिटी जो है वो दोनों कम हो जाती है। फोर्थ नंबर पर है उनके पीनस का साइज और उनके टेस्टिस का साइज, ये जो है वो श्रिंक होना शुरू हो जाता है, कम होना शुरू हो जाता है। नेक्स्ट है फटीग। अगर आपको पूरी नींद लेने के बावजूद भी आपके बॉडी के अंदर फटीग या थकावट रहती है तो आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल कम हो सकता है। नेक्स्ट है reduced muscle mass and increased body fat. जिन लोगों में टेस्टोस्टेरोन की कमी होती है उन लोगों में उनका मसल मास जो है वो धीरे-धीरे श्रिंक करना या कम होना शुरू हो जाता है और उनके बॉडी के अंदर फैट जो है वो बढ़नी शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से कई बार उनका शरीर की मसल तो वीक हो जाते हैं मगर उनमें गाइनिकोमेस्टिया की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। गाइनिकोमेस्टिया का मतलब होता है कि उनकी जो ब्रेस्ट होती है वो फीमाइन ब्रेस्ट या फीमेल ब्रेस्ट जो है वो बन जाती है। नेक्स्ट है डिमेंशिया। ऐसे पुरुषों में यादाश्त जो है धीरे-धीरे कम होनी शुरू हो जाती है या उनको उनमें फॉरगेटफुलनेस के सिम्टम्स नज़र आने शुरू हो जाते हैं। नेक्स्ट है मूड चेंजेस। जिन लोगों में टेस्टोस्टेरोन कम होता है उनमें anxiety neurosis, depressive neurosis, lack of concentration, ये सिम्टम्स देखे जाते हैं। नेक्स्ट है लॉस ऑफ बॉडी हेयर्स। जैसे जैसे टेस्टोस्टेरोन की मात्रा कम होती है बॉडी के जो हेयर्स हैं वो भी धीरे धीरे कम होने शुरू हो जाते हैं। नेक्स्ट है एनीमिया, खून की कमी होना। टेस्टोस्टेरोन कम होने के साथ साथ खून की भी कमी के सिम्टम जो है वो देखे जाते हैं।
तो अब हम बात करेंगे वो कौन-कौन से सिम्टम्स हैं जो टेस्टोस्टेरोन के बढ़ने से होते हैं। तो वो मेनली तीन सिम्टम्स हैं। Number one, excessive body hairs, number two, low blood pressure, number three, acnes. अगर ये तीन सिम्टम हैं तो हो सकता है आपका जो टेस्टोस्टेरोन लेवल है वो ज़रूरत से ज़्यादा हो या अबव द अपर लिमिट हो। अब हम बात करेंगे उन फूड आइटम्स के बारे में जो टेस्टोस्टेरोन लेवल को इंक्रीज़ करती हैं। मेनली टेस्टोस्टेरोन प्रोडक्शन के लिए vitamin D, zinc, magnesium, selenium, omega three fatty acids, protein तथा हेल्दी फैट की आवश्यकता होती है। अब हम बात करेंगे उन फूड आइटम्स के बारे में जो हमारी बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन लेवल को इंक्रीज़ करती हैं। तो ये सबसे पहले है deep sea fishes, sea food, next है एग योक, नेक्स्ट है blueberry, blackberry, strawberry, avocado, onion, banana और उसके अलावा है क्रिल ऑयल, ऑलिव ऑयल और इसके साथ साथ कुछ एक हर्ब्स हैं जैसे सफ़ेद मूसली, शिलाजीत, अकरकारा, कौंच बीज, छुआरा, गोखरू। ये सारी आइटम जो हैं ये टेस्टोस्टेरोन लेवल को इंक्रीज़ करती हैं। तो अगर आप इनका सेवन करते हो तो आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल जो है वो धीरे-धीरे इम्प्रूव करता जाएगा। अगर आप में ये टेस्टोस्टेरोन लेवल की कमी है या आपके टेस्टोस्टेरोन लेवल जो है वो कम है तो आप इन फूड आइटम्स का इस्तेमाल करिए, धीरे-धीरे आपका जो टेस्टोस्टेरोन लेवल है वो धीरे-धीरे इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगा। अब हम बात करेंगे उन फूड आइटम्स के बारे में जो हमारे बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन लेवल को कम करती हैं। इनमें सबसे पहले नंबर है soya, number two spearmint, spearmint बोलते हैं पहाड़ी पुदीने को, number three sugar, number four flaxseed, number five trans fats, जो डब्बा बंद फूड आते हैं उनमें ट्रांसफैट ज़्यादा होती है। नेक्स्ट है नट्स, कुछ एक नट्स ऐसे हैं जो आपके टोटल टेस्टोस्टेरोन को इंक्रीज करते हैं मगर फ्री टेस्टोस्टेरोन को इंक्रीज नहीं करते। नेक्स्ट है लिक्वरस, जिसको मुलट्ठी बोलते हैं। नेक्स्ट है अल्कोहल, उसके बाद आता है hard plastic containers, deodorant, mouth wash, कुछ एक केमिकल जो कि सोप मैन्युफैक्चरिंग के काम आते हैं वो भी आपके टेस्टोस्टेरोन लेवल को थोड़ा कम करते हैं। मुझे आशा है कि मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी आने वाले नॉलेजेबल वीडियोस आपको आसानी से मिल सके। जय हिंद, जय भारत, सर्वे संतु निरामया।